दोस्तों आज का ये वीडियो आप सब लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे आप एक प्रोफेशनल salary sheet बना सकते हैं। देखो एक चीज़ आप समझ लो कि अगर आप कहीं पे भी as a Excel operator work कर रहे हो तो आपको salary sheet बनाना आना चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हो और वहाँ जितने भी एम्प्लॉयज़ है तो उनकी salary, DA, HRA, TA, ये सब कुछ आप ही को मैनेज करना पड़ सकता है। आज के इस वीडियो में हम ये तो सीखेंगे ही कि आप salary sheet कैसे बनाओगे, साथ ही इंटरव्यू में कुछ टर्म्स पूछ ले जाते हैं, जैसे कि D.A क्या होता है, HRA क्या होता है, TA क्या होता है, अलाउंस क्या होता है, साथ ही PF, ESI, gross salary, basic salary, बहुत कुछ है। वो सब कुछ आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ जाओगे। आपसे बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और अगर ये वीडियो आपको यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव ना लगे तो प्लीज़ वीडियो को डिसलाइक करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि मैंने जो फॉर्मेट है salary sheet का वो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, और जो जो कॉलम्स है like employee ID, name, designation, basic salary और भी जो टर्म्स है उन सबको मैंने ऐड किया हुआ है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं एम्प्लॉय आईडी से। देखो ऑफिस में क्या होता है कि मान लो राहुल करके कोई पर्सन है, तो हो सकता है कि राहुल नाम का एम्प्लॉय एक और हो, और हो सकता है कि दो तीन हो। तो कॉर्पोरेट या जॉब सेक्टर में होता क्या है कि हर एक एम्प्लॉय को एक ऑफिशियल आईडी दी जाती है और उस आईडी के बिहाफ पे उसे इनरोल किया जाता है या फिर चेक किया जाता है कि इस आईडी का पर्सन है कौन। तो यहाँ पे सिंपली मान लो कि हम फॉर्मेट दे देते हैं आईडी का कि E S one zero one, ये हमारा आईडी का फॉर्मेट है जो कि एम्प्लॉयज को दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या करना है कि 10 एम्प्लॉयज हमारे पास, तो मैं एक और फॉर्मेट लिख देता हूँ ई एस वन जीरो टू, यानी कि जो अगला कैंडिडेट है, और मैं दोनों को सेलेक्ट करके सिंपली यहाँ पे कॉर्नर पे आऊंगा, प्लस का सिंबल आएगा और इसे हम कर देंगे ड्रैग। तो जितने भी बाकी के एम्प्लॉयज है जो कि स्टेप बाय स्टेप आगे आने वाले हैं, उनके लिए मैंने एक ही बार में यहाँ पे जो भी आईडी इनरोलमेंट है वो कर दिया। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे नेम्स की। तो मान लो जो ई एस वन जीरो वन है, ये आईडी है किसकी, ये आईडी है राज की, तो हमने यहाँ पे लिखा राज। इसके बाद जो दूसरा कैंडिडेट है वो है अमन। अगला कैंडिडेट हमने लिखा मोहित, फिर हमने यहाँ पे लिखा निशांत, फिर हमने लिखा राजेश, फिर हमने लिखा हर्ष, फिर हमने यहाँ पे लिखा शुभम, इसके बाद हमने लिखा शानू, फिर हमने लिखा सौरभ, फिर हमने लिखा यहाँ पे नीता, फिर हमने लिखा अनीता, और फिर हमने लिख दिया यहाँ पे मोहिनी। तो इस तरीके से जो भी हमारे एम्प्लॉयज हैं उनका नाम हमने एड ऑन किया। अब देखो जितने भी एम्प्लॉयज हैं सबका डेजिग्नेशन अलग अलग होता है। सबसे पहले चीज डेजिग्नेशन होता क्या है, डेजिग्नेशन मतलब आप किस पद या ओहदे पर काम कर रहे हैं। जैसे आपकी पोस्ट क्या है, मैनेजर की पोस्ट है, असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है, स्टाफ हो, सुपरवाइजर हो, हेल्पर हो, हो क्या। तो यहाँ पे हर एक एम्प्लॉय की एक ऑफिशियल डेजिग्नेशन होती है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया कि जैसे इनके डेजिग्नेशन है वो क्या है, मैनेजर। इनका मैंने डाल दिया कि ये असिस्टेंट मैनेजर है, यानी कि क्या करते हैं, मैनेजर को असिस्ट करते हैं। इसके बाद हमने मोहित का डाला तो ये सुपरवाइजर है।
इसके बाद यहाँ पे निशांत जो है वो स्टाफ है, राजेश भी स्टाफ है, ये भी स्टाफ है, और ये जो है ये सुपरवाइजर है। फिर हमने यहाँ पे डाल दिया स्टाफ, फिर हमने डाला स्टाफ, और ये जो तीन लोग हैं किस कैटेगरी में आते हैं, हेल्पर में, तो हमने यहाँ पे लिखा हेल्पर हेल्पर। तो यहाँ पे हमने जो डेजिग्नेशन है वो भी हमने फिल कर दिया। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि है basic salary. यहाँ पे अब मैं बात करूँ जो basic salary और इसके आगे जितने भी टर्म्स है लाइक HRA, D.A, ये सब इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो जरा ध्यान देना। अब यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं basic salary की। देखो आठ घंटे नौ घंटे जो आप टाइम कर रहे हो ऑफिस में, उस नौ घंटे की आपको क्या सैलरी पे की जाती है वो होती है आपकी basic salary. मान लो जैसे मैनेजर है तो इनकी सैलरी है पैंतालीस हजार रुपये, तो मैंने यहाँ लिख दिया पैंतालीस हजार रुपये इनकी सैलरी है। असिस्टेंट मैनेजर है, मैंने यहाँ पे लिखा इनकी सैलरी है चालीस हजार रुपये। यहाँ पे सुपरवाइजर है, मैंने लिखा पैंतीस हजार, इनकी सैलरी मैंने दे दिया तीस हजार रुपए, या फिर सेम यहीं पे भी मैं दे देता हूँ तीस हजार रुपए। इस स्टाफ की बात करें तो इसकी सैलरी यहाँ पे पच्चीस हजार रुपए। फिर सुपरवाइजर की बात करें तो हमने इनकी सैलरी डाल दी कि बत्तीस हजार रुपए इनकी सैलरी है। इस स्टाफ की हम बात करें तो इनकी सैलरी हमने डाली यहाँ पे सत्रह हजार रुपए, और यही सेम जो सत्रह हजार है वो हमने डाला यहाँ पे। और हेल्पर जो जो है उनकी सैलरी हमने दे दिया पंद्रह हजार रुपए। तो इस तरीके से जो इनकी सैलरी है वो यहाँ पे हमने एड ऑन कर दिया। अब बात आता है दूसरा टर्म की, अटेंडेंस। देखो एक सिंपल सा टर्म समझना कि अगर आपकी सैलरी पैंतालीस हजार रुपए है लेकिन आप महीने में सिर्फ बीस दिन आए हो तो आपको पैंतालीस हजार तो नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ बीस दिन की ही सैलरी मिलेगी। तो बेसिकली salary sheet है, लेकिन एक अटेंडेंस शीट भी क्रिएट की जाती है जिसमें क्या होता है कि आप कितने दिन आए हो, कितने दिन लीव है, कितने दिन हाफ डे किया है, उन सबका लेखा जोखा होता है और उन सबको काट के एक प्रॉपर अटेंडेंस कैलकुलेट की जाती है। तो हम यहाँ पे एक अटेंडेंस लिख देते हैं। मान लो कि जो salary sheet है वो है आपका जून का, तो जून में कितने दिन होते हैं, तीस दिन। तो तीस दिन के हिसाब से salary sheet है। तो तीस दिन में से हमने यहाँ पे काउंट किया कि ये जो भाई साहब हैं ये आए हैं उनतीस दिन, ये आए हैं तीस दिन, ये आए हैं अट्ठाईस दिन, ये आए हैं छब्बीस दिन, चौबीस, पच्चीस, तीस, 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 पच्चीस और तीस, और यहाँ पे भी हमने डाला तीस। तो यहाँ पे हमने अटेंडेंस डाला। तो अभी जो मैंने पॉइंट आपसे बोला कि आपकी सैलरी है पैंतालीस हजार, लेकिन महीने में मान लो कि आप सिर्फ पच्चीस दिन ही आ रहे हो, तो यहाँ पे सैलरी आपको कितनी दी जाएगी, पच्चीस दिन की ही दी जाएगी, पूरे तीस दिन की सैलरी यानी कि पैंतालीस हजार तो आपको नहीं दिए जाएंगे। तो अटेंडेंस के बिहाफ पे अब हमें क्या निकालना है, सैलरी। सवाल आता है निकालेंगे कैसे। देखो सबसे पहले तो हमें करना है यहाँ पे इक्वल। इक्वल करने के बाद कॉन्सेप्ट को समझो कि ये जो सैलरी है ये कितने दिन की है, तीस दिन की। तो अगर मैं इसको तीस से ही डिवाइड कर दूं तो एक दिन की सैलरी आ जाएगी। तो ये है पूरी सैलरी मैंने सेलेक्ट किया और डिवाइड किया इसे तीस से, यानी कि तीस दिन की सैलरी को तीस से डिवाइड किया, आ गई एक दिन की सैलरी। अब एक दिन की सैलरी को मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं जितने दिन आप आए हो, यानी कि जितने दिन आपने काम किया है, हमने किया एंटर, तो यहाँ पे सैलरी आ गई सैंतीस हजार पांच सौ रुपए। और बस आपको सिंपली सेलेक्ट करके ड्रैग कर देना है, ऑटोमेटिकली सबकी सैलरी यहाँ पे आ जाएगी। कुछ लोग की यहाँ पे पॉइंट में सैलरी आ रही है जो कि आप देख पा रहे हो, और अगर आपको पॉइंट वाली वैल्यू हटा के राउंड ऑफ वैल्यू लानी है तो आपको ऊपर डिक्रीज डेसिमल का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है, एक प्रॉपर एक्यूरेट वैल्यू आपको यहाँ पे मिल जाती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की। ये जो चीजें आप देख रहे हो ये होते हैं allowance, D A, H R A, C A और TA, ये सब क्या है, अलाउंस है। अलाउंस होता क्या है, अलाउंस होती है छूट। मतलब मान लो कि अगर आप रूम रेंट पे लेके रह रहे हो तो आपको पता है ना कई कंपनी क्या बोलती है कि आपके रहने का, आने का, खाने का, पीने का खर्चा कंपनी ही देगी। तो ये सब छूट होती है जो कि अलग-अलग कंपनीज अपने अलग-अलग स्टाफ के बिहाफ पे या फिर अपनी अलग-अलग पॉलिसी के बिहाफ पे प्रोवाइड करती है। तो डीए का मतलब है डियरनेस अलाउंस, जो कि महंगाई के हिसाब से दिया जाता है, स्पेशली जो सरकारी इंप्लॉइज होते हैं उनके लिए तो ये होता ही है। तो डीए की बात कर लेते हैं। डीए जो है वो परसेंटेज बिहाफ पे भी दिया जाता है और एक फिक्स अमाउंट भी हो सकता है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि सबको जो डीए है महंगाई के हिसाब से वो मान लो हम तीन सौ रुपए का डीए दे देते हैं, ठीक है। और हमने क्या किया, यही सेम अमाउंट हमने यहाँ पे रख दिया, क्योंकि प्रोसीजर आपको समझ में आ गया डीए है क्या। जब जरूरत पड़ेगी तो आपको बता दिया जाएगा कि आपको इसे परसेंटेज में रखना है या फिर आपको सिंपली एक फिक्स अमाउंट सबके लिए रखना है। तो फिलहाल के हमने यहाँ पे डाल दिया तीन सौ। इसके बाद आते हैं अगले टर्म पे जो कि है HRA, जो कि क्या है, हाउस रेंट अलाउंस। अब यहाँ पे मैंने डीए आपको बताया एक ऐसे एग्जांपल से कि फिक्स अमाउंट है। HRA हम करते हैं परसेंटेज के हिसाब से कि मान लो आपकी कंपनी बोलती है कि हम आपको HRA देंगे अठारह परसेंट का, मतलब जो भी आपकी सैलरी है उस सैलरी का 18% आपको HRA के तौर पे दिया जाएगा, जिसमें आप अपने रहने का जो खर्चा है वो पे कर सकते हो और उस हिसाब से आप अपार्टमेंट या फ्लैट ले सकते हो। तो HRA क्या करता हूं मैं, 18% एड ऑन करता हूं मैं। तो मैंने क्या यहाँ पे सिंपली इक्वल और इक्वल करने के बाद जो इनकी सैलरी है इसका 18% मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ। तो मैंने क्या किया, सैलरी मल्टीप्लाई 18 और हमने परसेंट का सिंबल दे दिया। हम प्रेस करेंगे एंटर, तो यहाँ पे आ गया इक्यासी सौ। और जब मैं इसे ड्रैग करता हूँ तो सबका जो आप देखोगे HRA वो अलग-अलग दिखेगा बेस्ड ऑन उनकी सैलरी। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। अब हम बात करते हैं सीए की। सीए क्या होता है, ये होता है कन्वेंस अलाउंस। मतलब मान लो कि आपको कंपनी बोल रही है कि भाई आपका जो आने जाने का खर्चा है वो हम आपको देंगे, जैसे तीन हजार हो गया, दो हजार हो गया, एक हजार हो गया, डिपेंड ऑन आपका डिस्टेंस कितना है या अलग-अलग पैरामीटर्स के बिहाफ पे वो सेट करके रखते हैं। तो मान लो परसेंटेज भी समझ गए आप और फिक्स अमाउंट भी समझ गए, तो हम समझ लेते हैं कि पांच सौ रुपए या हजार रुपए डाल देते हैं। हजार रुपए कंपनी हर एम्प्लॉय को एज अ कन्वेंस अलाउंस देती है। जाहिर सी बात है मैनेजर के लिए अलग हो सकता है, असिस्टेंट मैनेजर के लिए अलग हो सकता है, बट फिलहाल के लिए हम एक सेम अमाउंट रख लेते हैं। तो हमने यहाँ रखा सीए और हमने सब पे ऐसे अप्लाई कर दिया। अब बात करते हैं TA, ये क्या होता है? TA होता है ट्रैवलिंग अलाउंस, और ये आपको कब दिया जाएगा, जैसे मान लो कि आपका काम ऐसा है कि आप एजेंट हो और आपको ये बोला जा रहा है कि आपको बाहर जाके काम करना है। मान लो आप मैनेजर ही हो, आपसे ये बोला गया है कि आप ऐसा करो, आप उत्तराखंड चले जाओ, उत्तराखंड में आपको क्लाइंट मिलेंगे, उनसे आपको डील करनी है, बात करनी है और ये जो पैरामीटर है वो सेट करके आना है, मतलब चीजें वहां पे क्लियर करके आनी है। अब बात क्या आती है कि कंपनी ने आपको बोला है, यानी कि आप कंपनी की तरफ से जा रहे हो, तो आप उत्तराखंड जाओगे, उत्तराखंड में आप मान लो कि कहीं पर रेंट पे आप फ्लैट लेते हो या कुछ ऐसा लेते हो, वहां पे दो दिन स्टे करोगे, खाने पीने का खर्चा, रहने का खर्चा, आने जाने का खर्चा वो सब कुछ होता है ट्रैवलिंग अलाउंस। तो ये कब मिलेगा? जब आपको भेजा जा रहा है। तो जरूरी नहीं कि TA आपका हर महीने ऐड हो, कन्वेंस तो है कि आपको रोज ऑफिस आना है तो वो ऐड है, लेकिन TA क्या है, जब भेज रही है तब वो ऐड है। तो उसमें क्या होता है कि बिल दिखाया, जो भी एम्प्लॉय है उसने बिल दिखाया अपने जो भी सीए हैं उनको या फिर जो भी सीनियर है उनको, और उसके हिसाब से उनका TA ऐड हो जाता है। तो मान लो कि जैसे मैनेजर है, उनका इस बार बाहर का ट्रिप था, उनको जाना पड़ा काम से, तो हमने दस हजार का उनका TA यहाँ पे डाल दिया। और मान लो कि किसी का बिल्कुल ही नहीं है, जैसे इनका भी जीरो है और मान लीजिए कि इनका भी जीरो है, लेकिन ये जो हेल्पर्स है इन्हें बाहर जाना पड़ा था और इनका दो दो हजार का TA बना है, तो यहाँ पे हमने सेलेक्ट करके यहाँ पे डाल दिया। सो आई होप कि TA का मतलब आप समझ गए होंगे, ट्रैवलिंग अलाउंस। अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि है ओटी। ओटी का मतलब क्या है? Over time. देखो जहां पे आप काम करते हो, कई बार ऐसा होता है एक्सपोर्ट लाइन में अगर हम देखें, वहां पे क्या होता है कि आपसे बोला जाता है कि ऑर्डर का प्रेशर काफी ज्यादा है, आप ऐसा करो दो घंटे और रुक जाओ। तो वो दो घंटा किस में काउंट होता है? ओवर टाइम में काउंट होता है। तो मान लो कि चाहे आप मैनेजर हो, हेल्पर हो, सीनियर हो, स्टाफ हो, सुपरवाइजर हो, टीम लीडर हो, कोई भी हो, अगर आपको बोला जा रहा है तो ज्यादातर चांसेस है कि आपको रुकना पड़ेगा, लेकिन उन दो घंटे के आपको पे किए जाएंगे। तो यहाँ पे मान लो कि जो मैनेजर है उन्होंने पूरे महीने में 50 आवर्स का ओटी किया है। कितने का? 50 आवर्स का। इनका हमने डाल दिया कि इन्होंने भी 50 आवर्स का किया है। किसी का हमने डाल दिया 60 आवर्स का है, तो मैं यहाँ पे आता हूँ और सिंपली इन सबका 60 कर देता हूँ और इनका मैं यहाँ पे 40 आवर्स का कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे 40 सेलेक्ट किया और मैंने सिंपली इसको क्या किया, ड्रैग कर दिया। तो इस तरीके से इन सबका ओटी आ गया। अब सवाल ये आता है कि ओटी का पैसा कितना देंगे। देखो कई जगह पे क्या होता है कि आपका जो सैलरी है, आठ घंटे आप काम करते हो, आठ घंटे की सैलरी है, तो आप एक एक घंटे के हिसाब से दोगे, मतलब साठ घंटे इन्होंने काम किया तो साठ घंटे की पेमेंट हम उनको देंगे। लेकिन कई जगह पे क्या होता है कि ओटी का डबल पैसा मिलता है, तो वहां पे आपने दो घंटे काम किया तो पैसे आपको चार घंटे के बराबर मिलेंगे। तो उस केस में आपको बस टू से मल्टीप्लाई करना है। फिलहाल के लिए हम ओटी सैलरी निकालेंगे कैसे, एक घंटे के हिसाब से। देखो यहाँ पे क्या, सिंपली इक्वल, आपकी सैलरी कितनी, आपकी सैलरी है पैंतालीस हजार रुपए, ये आपकी सैलरी है। अब ये जो पैंतालीस हजार की सैलरी है वो कितने टाइम की है, तीस दिन की है, राइट। तो मैंने इसको तीस से डिवाइड किया तो एक दिन की सैलरी आई। अब एक दिन में आप कितने घंटे काम कर रहे हो, आठ घंटे, यानी कि एक दिन बराबर है आठ घंटे के। तो एक दिन की सैलरी को मैं डिवाइड करता हूं आठ से, तो एक घंटे की सैलरी आई और गुना कर दिया जितने घंटे उन्होंने काम किया, हमने किया एंटर, और नौ हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए इनके पचास घंटे की सैलरी बन जाती है एज अ ओटी। और अगर आपको ये बोला जा रहा है कि हम डबल पेमेंट दे रहे हैं, मतलब कि एक घंटे का हम दो घंटे के बराबर पेमेंट दे रहे हैं, तो आपको करना कुछ नहीं है, इसको लेना है ब्रैकेट के अंदर और सिंपली आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई विद टू कर देना है। क्या करना है, मल्टीप्लाई विद टू और प्रेस करना एंटर, तो ये डबल हो जाएंगे। तो ये बड़ा ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। फिलहाल के लिए मैं पहले जैसा ही कर देता हूँ एक घंटे के हिसाब से, और आपको सिंपली यहाँ आके कर देना है ड्रैग। एक बार दोबारा मैं इस टर्म को क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि क्या पता आप शायद इसमें थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो रहे हो, थोड़ा लंबा प्रोसेस था।
तो हमने क्या किया यहाँ पे, हमने सिंपली क्या किया कि ये है सैलरी 30 दिन की, तो 30 से डिवाइड किया, एक दिन की सैलरी आई। एक दिन में आप 8 घंटे काम करते हो तो 8 से डिवाइड कर दिया तो एक घंटे की सैलरी आ गई, गुना कर दिया जितने घंटे आपने काम किया और आपका आंसर यहाँ पे आ जाता है। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि है GROSS SALARY. ये इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया क्योंकि सैलरी तो भाई आपकी पैंतालीस हजार रुपए, लेकिन जब ग्रॉस टर्म्स को ऐड कर दिया जाता है, चाहे वो DA हो, HRA हो, सीए हो, TA हो, मेडिकल अलाउंस हो या कोई और अलाउंस हो, उन सबको मिला के, ओटी को भी मिला के आपकी सैलरी बहुत ज्यादा बन जाती है। मैं आपको शो करता हूँ। हमने क्या सिंपली इक्वल इक्वल करने के बाद इनकी 25 दिन की सैलरी है इतनी, प्लस में ये इनको मिला है DA, प्लस में ये इनको मिला है HRA, प्लस में ये मिला है सीए, प्लस में ये मिला है TA और प्लस में इनकी ओटी की सैलरी, सब मिला के सैलरी हो जाती है इनकी छियासठ हजार दो सौ पचहत्तर रुपए। सो आप देख सकते हो कितना डिफरेंस है। वैसे इनकी सैलरी सैंतीस हजार पाँच सौ, लेकिन जो अलाउंस, जो बेनिफिट्स आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं कंपनी की तरफ से, वो आपकी सैलरी को कितना इंक्रीज अप कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने डाला GROSS SALARY और हमने कैसे सिंपली ड्रैग। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टर्म पे, PF और ESI पे। इस पॉइंट को पहले समझना, PF होता क्या है। PF का मतलब होता है प्रोविडेंट फंड, और ये आपकी सैलरी में से कुछ अमाउंट कटता रहता है और जब आप जॉब छोड़ते हो तो आपको एक बड़े अमाउंट के तौर पे वापस मिलता है। तो PF क्या है, प्रोविडेंट फंड है जो कि आपकी सैलरी में से कट रहा है। इसके साथ ही इसका रूल क्या होता है, अगर हम गवर्नमेंट सेक्टर्स में देखें तो वहां पे 10% PF कटता है और बाकी का जो अमाउंट है वो गवर्नमेंट जो है वो अपनी तरफ से एड ऑन करती है। प्राइवेट सेक्टर्स में क्या है कि 12% का जो PF है आपकी सैलरी में से, जो आपका इस महीने सैलरी बना है उसमें से वो डिडक्ट होता है, मतलब 12% आपसे काटे जाएंगे। प्लस में आपकी जो कंपनी है जिसे हम एम्प्लॉयर बोलते हैं वो 12% ऐड करती है, तो टोटल हर महीने आपकी सैलरी जो बनी है उसका 24% एड ऑन होता है एज अ PF. 12% एम्प्लॉयर की तरफ से, 12% आपकी तरफ से। तो हम क्या करेंगे, 12% निकालेंगे, हमने क्या इक्वल, और ये जो सैलरी जो इस महीने आपकी आई है 25 दिन की सैंतीस हजार पांच सौ, इसका 12% आपको निकालना है। तो हमने क्या सिंपली मल्टीप्लाई 12 डिवाइडेड बाय 100, या सिंपली आप 12% ऐसे डाल दो और 12% यहाँ पे आ गया, तो ये अमाउंट क्या होगा, ये डिडक्ट होगा। इसके बाद बात करते हैं ESI की। ESI का मतलब होता है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस, और ये टोटल जो सबमिशन होता है वो 3 पॉइंट समथिंग परसेंट सबमिट होता है, जिसका फायदा ये होता है कि अगर आपको कोई भी बीमारी होती है, कोई भी परेशानी होती है, तो गवर्नमेंट उसका बेनिफिट आपको देती है। लेकिन इसका कुछ रूल भी है। रूल क्या है कि अगर आपकी सैलरी इक्कीस हजार रुपए से ज्यादा है तो आपका ESI नहीं कटेगा, यानी कि आपको ये जो हेल्थ इंश्योरेंस है गवर्नमेंट की तरफ से इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक कंडीशन ये आ जाती है कि भाई जिन लोग की सैलरी इक्कीस हजार से ज्यादा है, जैसे अगर हम यहाँ देखें मैनेजर की सैलरी है वो भी पैंतालीस हजार है, यहाँ पे मैक्सिमम अगर शुरू से लेके यहाँ तक देखें तो सबकी सैलरी इक्कीस हजार से ज्यादा है, बाकी लोग की इक्कीस हजार से कम है। तो हम इसको करें कैसे? तो देखो यहाँ पे मैं छोटी सी चीज आपको बताने वाला हूँ, इस पे ध्यान देना। हमें करना इक्वल और इफ का एक फॉर्मूला होता है वो हम ऐड करेंगे। टैप किया, फॉर्मूला शुरू हो जाएगा। अब ये पूछ रहा है सबसे पहले लॉजिक, तो लॉजिक ये है कि अगर ये जो सैलरी है अगर ये लेस देन है, क्या है, लेस देन कितने के, 21,000 के, तो यहाँ पे क्या है कि मैं चाह रहा हूँ ESI कटे, तो ESI कितना कटेगा, वैल्यू if true आ जाएगा तो मैं बोलूंगा कि इस सैलरी का जो है वो कट जाएगा कितना, 0.75%। अगर जो सैलरी है वो इससे कम है, क्या है, अगर ये सैलरी इससे कम है तो, तो इसको हमने ले लिया ब्रैकेट के अंदर और ये हमने यहाँ पे डाल दिया, कोमा किया। अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ पे हमें क्या करना है, तो हमें यहाँ पे सिंपल जीरो को प्रिंट कराना है। तो हम करेंगे एंटर और क्या एंटर, तो इनकी सैलरी देखो ज्यादा है तो यहाँ पे ESI zero आ रहा है और यहाँ पे मैं इसको ड्रैग करता हूँ और यहाँ पे आप देखो कि सिर्फ वो लोग जिनकी सैलरी 21,000 से कम है सिर्फ उनका ESI कटा है, जो कि ऑन स्क्रीन आपके सामने है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे लास्ट टर्म की, जो कि है नेट सैलरी, मतलब कि एम्प्लॉय को हमें कितना पैसा देना है और कितना उसमें से काटना है। तो देखो जो GROSS SALARY बनी है वो एम्प्लॉय की सैलरी बन गई इस महीने की, लेकिन हमें काटना क्या है, PF और ESI. तो सिंपल करो इक्वल और यहाँ पे GROSS SALARY में से माइनस कर दो PF और माइनस कर दो ESI और कर दो एंटर। तो यहाँ पे हमने किया और यहाँ पे आप देखोगे कि इसकी जो इन हैंड सैलरी या नेट सैलरी बनी है वो यहाँ पे ऑन स्क्रीन आपके सामने है। सो यहाँ पे salary sheet का कॉन्सेप्ट तो आपको क्लियर हो गया, लेकिन इसके साथ ही कुछ चीजें आप जान लो जो आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे 50 लिखा है, आपको डिनोट करना है कि 50 आवर्स है, मतलब ये क्या है, डेज है, मंथ है, आवर्स है, क्या है। तो आप इसे अच्छे वे में रिप्रेजेंट करना चाहते हो तो आपको करना क्या है, इस रेंज को सेलेक्ट करना है, नंबर के साइड में आपको एरो का सिंबल दिख रहा है, इस पे क्लिक करना है, कस्टम में जाना है और यहाँ जनरल को कट कर देना है। सबसे पहले हम लिखेंगे हैश, हैश किस लिए, जो 50 60 40 लिख रहे हैं उसके लिए, और फिर डबल कोट्स के अंदर हमें लिखना है एच आर एस आर्स और हम करेंगे ओके, तो इनके साथ आर्स प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे हमने इनको सेलेक्ट किया और यहाँ कोमा का सिंबल है, ये हमने यहाँ पे क्लिक किया और हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिक्रीज डेसिमल पे क्लिक कर देंगे, तो कोमा के साथ एक अकाउंटिंग फॉर्मेट में यहाँ पे ये आ जाएगा। सेम यही फॉर्मेट हमें इस पे भी अप्लाई करना है, तो हम फॉर्मेट पेंटर की मदद से अप्लाई कर सकते हैं। फिर फॉर्मेट पेंटर किया, हमें ये सब चीजें अप्लाई करनी है इन पे, ओटी सैलरी, GROSS SALARY पे, तो हम यहाँ पे भी इस पे एक ही बार में अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे जगह कम पड़ गई, इसको डबल टैप करेंगे जगह बढ़ जाएगी। फॉर्मेट पेंटर किया, यही चीज अप्लाई कर दी इस पे, और फॉर्मेट पेंटर किया हमने यहाँ पे, यही चीज हमने अप्लाई कर दिया यहाँ पे भी। जगह कम पड़ रही है, डबल टैप करो, जगह बढ़ जाएगी और ये एरर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। सेम यही चीज हम HRA पे भी कर देते हैं और यहाँ पे डबल टैप किया, जगह बढ़ जाएगी। आशा करता हूँ दोस्तों प्रोफेशनल salary sheet से रिलेटेड जो ये वीडियो था वो आपको समझ में आया हो, और जितने भी इसमें कॉन्सेप्ट थे like DA, HRA, TA, even जो अलाउंस वगैरह है, ये सब आपको क्लियर हो गया हो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आपको लगा कैसा। Thank you.